Hello guys, welcome and welcome back to my channel. I hope you all are doing good. तो मैंने ये Indian wedding guest makeup look create किया है। ये ब्लू कलर का आउटफिट है और उसके साथ मैंने ये ब्लू blue Smokey eye के साथ मैंने ये लुक क्रिएट किया है। आपको ये मेकअप कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैंने ये जो आउटफिट पहना हुआ है ये मैंने ऑफलाइन लिया था। ये बहुत ही बहुत पुराना आउटफिट है, मतलब बहुत दिन पहले ही लिया था मैंने, उसको आज पहनने का मौका मिला है। तो मैंने आ, सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं Blue Smokey eye के साथ। तो मैंने ये लुक क्रिएट किया है, बहुत ही सिंपल और इजी makeup look है ये। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सब मेकअप करने से पहले तो सबसे पहले स्किन केयर करना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ टोनर। मैंने यहाँ पे डाबर का टोनर लगाया है, गुलाब जल, इसको पूरे फेस पे स्प्रे किया है। उसके बाद मैं गुड वाइब्स का रोज़ हिप क्रीम लगा रही हूँ। ये सीरम बेस्ड क्रीम है, तो मैंने इसको पूरे अपने हाथों से अच्छे से लगा लिया है। उसके बाद मैं प्राइमर लगा रही हूँ ताकि मैं जो भी मेकअप कर लगाऊँ, हमारा मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग हो और जो भी हम प्रोडक्ट लगा रहे हैं वो हमारी स्किन में के अंदर ना जाए, इसके लिए हम प्राइमर लगाते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ फाउंडेशन। तो इसके जो एप्लीकेटर है उसके साथ मैंने अपने पूरे फेस पे लगा लिया है और एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से इसको मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करना बहुत ही ज़रूरी है। फाउंडेशन लगाने के बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ कंसीलर। तो मुझे उतना कंसील करने की ज़रूरत नहीं होती है, थोड़े से आइज़ के नीचे थोड़े से डार्क सर्कल है, थोड़े बहुत है, ज़्यादा नहीं है, तो मैं बस वहीं पे लगा लेती हूँ, थोड़े से नोज़ के कॉर्नर में लगा लेती हूँ। तो इस तरह से मैंने अपना लगा लिया है और उसी ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ब्लेंड करने से ही हमारा जो फेस का जो मेकअप है वो अच्छे से सेट हो जाता है। उसके बाद मैं अपने बेस मेकअप को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ कॉम्पैक्ट पाउडर। इसको मैं एक ब्रश के हेल्प से पूरे फेस पे अच्छे से लगा लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया है ब्लश। इस तरह से ब्लश लगाने से हमारा जो ब्लश है वो बहुत ही नेचुरल लगता है। सी शेप में लगाना है। आईब्रो के ऊपर आप देख सकते हो किस तरह से मैं लगा रही हूँ, थोड़े से नोज पे लगा लिया है। उसके बाद कंटूर कर रही हूँ मैं। मेरा फेस थोड़ा सा चपी चपी सा है तो इसलिए मैं कंटूर तो करती हूँ, तो कंटूर इसलिए मैं करती हूँ, तो मैं यहाँ पे कंटूर कर रही हूँ। उसके बाद चलो आ, मेरा बेस हो गया है कंप्लीट। अब मैं करूँगी अपना eye makeup. तो यहाँ पे मेरे पास ये एन वाई बे का ब्लू काजल है, इससे मैं अपने पूरे आईलिड पे लगा रही हूँ। देख सकते हो मैं किस तरह से लगा रही हूँ। अपना क्रीज लाइन जो है उसके नीचे पूरे लगा लिया है। उसके बाद मैं एक क्लीन फ्लफी ब्रश से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ये जो हम स्मोकी आई जब भी करते हैं तो हम ब्लेंडिंग बहुत ही ज़रूरी होता है, बहुत ही मतलब ध्यान से करना पड़ता है, नहीं तो पूरा मेकअप जो है वो ख़राब हो जाता है। उसके बाद मैं एक एक और फ्लफी ब्रश के साथ एक ब्राउन कलर लिया है और उससे क्रीज के ठीक ऊपर मैं इस तरह से ब्लेंड कर लिया है उसको। उसके बाद मैंने फिर से एक साई एक सिमरी ब्लू आई शेडो लिया है और उससे उसी के ऊपर जहाँ मैंने ब्लू काजल लगाया था वहाँ पे मैंने अच्छे से उसको ब्लेंड कर लिया है। तो हम भी हम जब भी ब्लू स्मोकी आई क्रिएट करते हैं तो ब्लेंडिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो मेरा आई मेकअप हो गया है लगभग डन और जो नीचे डस्ट अप हो गया था मेरा आई शेडो वगैरह उसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है और काजल भी लगा लिया है। और फिर मैंने ब्राउन आई शेडो जो ब्रश में लगा था उससे मैंने उसको वो कर लिया, स्मोक आउट कर लिया है। उसके बाद मैं वो क्लीन किया था तो मैं जो भी उधर पे प्रोडक्ट लगाई थी वो हट गया था, तो उसके कारण मैं वहाँ पे थोड़ा सा कंसीलर लगा के उसको ब्लेंड कर लिया है। उसके बाद पाउडर से उसको सेट कर लिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ लिपस्टिक। तो मैंने यहाँ पे पिंक कलर का लिपस्टिक लगाया है और मुझे वो कलर नहीं चाहिए था, तो फिर मैंने थोड़ा सा ऑरेंज कलर लेके उस पर थोड़ा थोड़ा डैप डैप करके और उसको मिक्स कर लिया है, तो बहुत ही अच्छा कलर आ गया था। उसके बाद मैं यहाँ पे आईब्रो को फिल कर रही हूँ। मैं आईब्रो को फिल करना ही भूल गई थी, इसमें मैंने दो तीन चीज़ में भूल गई थी, मेकअप करने के बाद मुझे याद आया था। तो इसके साथ ब्रश के साथ मैंने अपना आईब्रो को सेट कर लिया है फिल करने के बाद। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ हाइलाइटर। तो जहाँ जहाँ मेरे हाईलाइट पॉइंट है वहाँ वहाँ मैंने हाइलाइटर लगा लिया है और अपने आइज़ के कॉर्नर में भी हाइलाइटर इस तरह से लगा रही हूँ। उसके बाद मेकअप सेटिंग स्प्रे से मैंने अपने पूरे मेकअप को अच्छे से सेट कर लिया है। और उसके बाद आप देख ही सकते हो मैं मस्कारा लगाना यहाँ पे भूल गई थी। तो पूरा मेकअप करने के बाद, हेयर स्टाइल वगैरह करने के बाद मुझे याद आया कि मैंने मस्कारा लगाया ही नहीं था, तो उसके बाद मैंने यहाँ पे मस्कारा लगाया है। हाँ, चार पांच कोट मैंने यहाँ पे मस्कारा लगाया है। तो हो गया है मेरा मेकअप डन। तो ये रहा मेरा आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी आप चाहो तो शेयर कर सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो मैंने ये पहली बार blue Smokey eye create किया है, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लग रहा है। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।